News World India की टीम इस वक्त कलियर विधानसभा से आम आदमी प्रत्याशी शादाब आलम जी के पास आई है। इनसे पता करते हैं कि किस तरह की इनकी तैयारियां हैं। शादाब जी, News World India में सबसे पहले आपका स्वागत।
शुक्रिया साहब बहुत बहुत।
चुनाव का बिगुल बज चुका है, बहुत कम समय बचा है, किस तरह की तैयारियां हैं?
देखिए, तैयारियां क्या हैं, यहाँ पे लोग बाग बड़े परेशान हैं। आज तक यहाँ पे दोनों ही सरकारों ने खाली परेशान करने का काम किया है। युवाओं के लिए कभी रोज़गार की बात नहीं करी, कभी महिलाओं के लिए रोज़गार की बात नहीं करी, कभी बेटियों के लिए अच्छे कॉलेजेस की बात नहीं करी, कभी बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा की बात नहीं करी। तो परेशान तो हैं लोग, और कहीं ना कहीं सबने अपने दिल में दर्द छुपा रखा है। कहीं ना कहीं युवाओं के दिल में एक ऐसी ज्वाला है जो इस बार फूटेगी और जो इस बार दिखाएगी कि युवाओं में जो दर्द है वो क्या है।
यानी कि युवाओं की आवाज़ बनके शादाब आलम जी कलियर विधानसभा में आए हैं।
देखिए, मैं खुद युवा हूँ तो जाहिर सी बात है युवाओं की आवाज़ तो बनना जाहिर सी बात है। क्यों ना बनूं ये बताइए। क्या उन बच्चों के लिए कभी कोई नहीं सोचेगा जो पढ़ लिख के एमबीए करके बीटेक करके डिग्री लेकर और आज बेरोजगार घूम रहे हैं? क्या उन बच्चों के लिए कोई नहीं सोचेगा जिनको पढ़ाई के लिए पैसे चाहिए और उनके लिए कोई नहीं सोचेगा?
शादाब आलम, आलम जी कहाँ से बिलोंग करते हैं?
साहब, मैं काशीपुर से Uttarakhand से बिलोंग करता हूँ।
तो कलियर ही, कलियर विधानसभा ही क्यों चुनी?
देखिए, साबिर पाक का दर है और हमारा संविधान हमें चुनाव लड़ने का कहीं भी मौका देता है। आपकी स्टेट के वासी हैं तो कहीं भी चुनाव लड़ सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि मैंने आज पीरान कलियर में अपना घर बनाया है। मैं आज वासी हूँ पीरान कलियर का, क्योंकि आप जो बेहतर समझते हैं और जो बेहतर कर सकते हैं उसके लिए एरिया से मतलब नहीं होता, आपकी सोच से मतलब होता है।
क्या आपका चुनावी इतिहास क्या है,
साहब, मैं एक बहुत गरीब परिवार से हूँ और अल्लाह ने मुझे आज इस काबिल बनाया है कि मैं आपके बीच में बैठ के चुनाव पे बात कर सकता हूँ।
राजनीतिक इतिहास?
मैं उन बच्चों में से हूँ जो गज्जे के थैले में पढ़ते हैं।
क्या कभी पहले चुनाव लड़े हैं?
नहीं साहब, मेरे परिवार में किसी ने चुनाव नहीं लड़ा। मैं पहला इंसान हूँ अपने परिवार का जिसने चुनाव में कदम रखा है।
आप काशीपुर के रहने वाले हैं शादाब जी, काशीपुर में भी युवा हैं, क्या उनके लिए कभी रोज़गार की बात की?
मेरे यहाँ पर कम से कम
मेरे सवाल थोड़े कड़वे लगेंगे लेकिन
नहीं, अच्छी बात है, कड़वे सवाल बड़े अच्छी बात है, करने वाले तो होने चाहिए, झेलने के लिए भी ताकत होनी चाहिए। फिर तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं आज पीरान कलियर के अंदर हूँ और अगर मुझसे पीरान कलियर की बात करी जाए तो बड़ा बेहतर होगा।
पीरान कलियर की जो जनता है आपको विधायक क्यों चुने?
देखिए, पीरान कलियर की जनता विधायक क्यों चुने, बड़ा अच्छा सवाल है। पीरान कलियर की जनता को दिया क्या है कि जिसलिए वो मुझे विधायक ना चुने, ये बताइए।
क्या पीरान कलियर के जो मौजूदा जो विधायक और सांसद हैं उन्होंने रोजगार के लिए कुछ चीज़ें मुहैया कराई हैं? क्या यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ लेकर आए हैं? क्या यहाँ पे युवाओं के लिए अच्छी शिक्षा की व्यवस्था की है? क्या यहाँ पे आज भी रोडवेज बस अड्डा बन पाया है? क्या आज भी रामपुर जैसे शहर के अंदर जो हमारा रुड़की से मिला हुआ एरिया है, क्या आज भी यहाँ पे शिक्षा की व्यवस्था अच्छी है? क्या यहाँ पे आज भी ट्रांसपोर्टेशन व्यवस्था अच्छी है? आप मुझे ये बताइए कि यहाँ के आंगनबाड़ी केंद्र टूटे पड़े हैं, जहाँ पे मौजूदा विधायक है, आज यहाँ के जहाँ पे सांसद है बीजेपी के निशंक जी, अगर बात करें तो धनोरी जो बीजेपी का गढ़ कहा जाता है, आप वहाँ पे जाके देखिए रोड टूटे पड़े हैं मंदिर के पास में। वहाँ पे एक परिवार के पास गया था मैं कल, तो वहाँ पर आग लगी थी उनके परिवार वालों के यहाँ और उनके बच्चे की तबीयत खराब थी, कोई देखने वाला नहीं है। खाली राजनीति धर्मों के नाम पे करते हैं, बरादरीवाद के नाम पे करते हैं। अगर काम की बात आ जाती है तो राजनीति खत्म हो जाती है। तो क्या आज इंजीनियर शादाब आलम युवाओं के सम्मान की बात नहीं कर सकता?
बड़ा अच्छा लगा, आपके पास मुद्दे बहुत हैं, लेकिन मुद्दे जो है जनता यहाँ की जो आप मुद्दे उठा रहे हैं उसे समझ पाएगी या नहीं, या आप सही समझा पाएंगे?
देखिए देखिए अल्लाह ने सोचने और समझने की सबको ताकत दी है। मैं ये कहता हूं कि अगर बीजेपी ने काम किया तो बीजेपी को वोट कीजिए, अगर कांग्रेस ने काम किया तो कांग्रेस को वोट कीजिए।
यहाँ पर बीजेपी और कांग्रेस की सरकार बनती चली आई है, कभी बीजेपी की कभी कांग्रेस की। आम आदमी पार्टी ने इस बार एंट्री की है, क्या देख रहे हैं, क्या सरकार बनाएंगे या शादाब आलम जी अगर अकेले विधायक बनते हैं तो क्या जितने मुद्दे हैं उन पर काम कर पाएंगे?
देखिए, शादाब आलम खाली शादाब आलम नहीं है, शादाब आलम यहाँ पे युवाओं की आवाज़ है। शादाब आलम उस माँ बाप का बेटा है जिसने कभी अपनी ज़िंदगी में हराम नहीं खाया। शादाब आलम उस माँ बाप की औलाद है जिसने अपनी ज़िंदगी में एक मकसद बना रखा है अपने बच्चों के लिए, अपने माँ बाप के लिए सम्मान का, और उन युवाओं के लिए, उन बहनों के लिए, उन भाइयों के लिए सम्मान का जिनकी आवाज़ बुलंद करनी है विधानसभा के अंदर। आप ये बताइए, अगर हर इंसान सिर्फ राजनीति करेगा, हर इंसान अपने बारे में सोचे।
आपने राजनीति की बात की है, कांग्रेस के 11 विधायक 2017 में बने, जो विधायक निधि है वो तो खर्च कर देते हैं, लेकिन उसके बाद जब भी कोई और बात आती है तो कहते हैं बीजेपी की सरकार है, हमारे काम नहीं हो रहे। इस तरीके से अगर आप अकेले विधायक बनते हैं, जब 11-11 विधायक मिलकर काम नहीं करवा रहे, आप कैसे करवा पाएंगे?
देखिए उसका, देखिए विधायक बनना एक बहुत बड़ी ताकत है, मैं आपको बता दूं। विधायक बनना एक जनता का विश्वास होता है। अगर कोई विधायक बनता है तो उसकी सोच होनी चाहिए, उसके थॉट्स ऐसे होने चाहिए। इंडस्ट्रीज़ लगाने के लिए आपके थॉट्स क्लियर होने चाहिए, आपके संबंध होने चाहिए, आपको नॉलेज होनी चाहिए। मैं आपको बताना चाहूँगा, पीरान कलियर विधानसभा के अंदर अगर इंडस्ट्रीज़ लाई जाएँ तो क्यों रोज़गार नहीं मिल सकता, क्यों नहीं आएंगे इंडस्ट्रीज़, ये भी बताइए आप मुझे। क्या भगवानपुर में इंडस्ट्रियल एरिया नहीं है? क्या हमारे पास हरिद्वार में इंडस्ट्रियल एरिया नहीं है? तो हमारे पीरान कलियर को इन चीज़ों से वंचित क्यों रखा गया? क्या कोई रणनीति के तहत इसको वंचित रखा गया? क्या आज भी रोडवेज बस अड्डा नहीं बनना चाहिए था, जहाँ पे पूरे वर्ल्ड से ज़ायरीन आते हैं?
क्या उस जगह पर रोडवेज बस अड्डा नहीं होना चाहिए था? जो आठ किलोमीटर लंबी नहर है बारादरी तक, क्या वहाँ पे टूरिज्म को बढ़ावा नहीं देना चाहिए था? क्या पांचवें धाम में पीरान कलियर को नहीं नाम आना चाहिए था? जिस देवभूमि के अंदर पूरे वर्ल्ड से लोग आते हैं, क्या ये इसे टूरिज्म प्लेस में कन्वर्ट नहीं करना चाहिए था? ये सिर्फ नेताओं की नाकामी है। और नाकामी क्या है उन
नेताओं की नाकामी है। यदि कलियर की जनता आपको चुनती है विधायक इस बार यहाँ से, तो जितने मुद्दे आपने बताए क्या इनको पूरा कर पाएंगे?
इंशाअल्लाह साहब, मरते दम तक मैं कोशिश करूंगा। और अब मेरे जीवन का मकसद सिर्फ काम करना है। अब उन बच्चों के लिए काम करना है जो मेरे ऐसे परेशान ज़िंदगी जी रहे हैं। अब उनके लिए काम करना है जो बेरोज़गार हैं। अब उनके लिए काम करना है जिनको सम्मान चाहिए। हमें उनके लिए काम करना है जो माएँ बहनें परेशान हैं रोज़गार की वजह से।
आखिरी सवाल, आपका चुनावी अनुभव बिल्कुल नहीं है और समाचार पत्रों से पता चला कि आपने जो सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जी, उनको ही चैलेंज कर दिया कि वो मेरे सामने चुनाव लड़े।
देखिए, चैलेंज इसलिए किया है कि उन्होंने ये कहा है कि पीरान कलियर से मेरी आस्था है। अगर पीरान कलियर से आस्था है तो क्यों आज वहाँ पे गंदगी है? अगर पीरान कलियर से आस्था है तो क्यों रोडवेज बस अड्डा नहीं बनाया गया? अगर पीरान कलियर से आस्था है तो क्यों छोटे छोटे बच्चे भीख मांगते हैं वहां पर? अगर पीरान कलियर से आस्था है तो वहां पर पांच साल से ब्रिज को क्यों बंद रखा गया? अगर पीरान कलियर से आस्था है तो रैन बसेरे को तरीके के साथ क्यों नहीं बनाया गया? अगर पीरान कलियर से वास्ता है तो आप ये बताइए मुझे, वहां पे रोड्स आज भी टूटी फूटी क्यों है? ये खाली जुमलेबाजी है बीजेपी और कांग्रेस की और इन मुख्यमंत्रियों की, और कुछ नहीं है।
जुमलेबाजी है। तो आपने देखा कि शादाब आलम जी के अंदर कितना जोश है, युवा है इसलिए जोश भी है। अब देखना ये होगा कि कलियर की जनता इन्हें अपना विधायक चुनती है या नहीं। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, News World India, Haridwar, Kaliyar.